नमस्कार फ्रेंड्स ओनलेंटेक सब्पुचिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है लाल से लिखे सस्क्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चनल को सस्क्राइब करें चलिए वीडियो को सुरू करते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI CSP के इस्टेंट अकाउंट के बारे में यहाँ पर आज से जो है हमारे SBI CSP पोर्टल पर जिनको भी इस्टेंट अकाउंट ओप्सन मिला हुआ है उनका जो है एकाउंट ओपेन होना स्टार्ट हो चुका है और successfully account open कर सकते हैं इस्टेंट अकाउंट यहाँ पर हमें एकाउंट क्रियेट करने के बाद जिस तरह से हमें reference नमबर मिलता था उसके साथ में हम अब हमें जो है create हो जा रहा है CIF नमबर and account नमबर यहाँ पर सारा कुछ create हो जा रहा है लेकिन यहाँ पर बात है कि क्या यह एकाउंट जो है fully activate हो रहा है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे पुरा विस्तार पूरवा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बारा है तो वीडियो के निचे लाल से लिखे subscribe बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि SBI CSP से लेड़े और कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अफलोड करता रहता हूं तो यहां पर एकाउंट ओपन होना स्टार्ट हो चुका है जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया थ कि बहुत सारे CSP को जो है स्टेंट अकाउंट ओपनीं का जो है ऑप्सन मिल चुका है लेकिन अकाउंट ओपन नहीं हो रहा था आज से यहां पर सभी लोग अकाउंट ओपन कर रहे हैं क्रियेट हो रहा है लेकिन यहां पर एक चीज आप जरूर ध्यान रखिएगा कि यह फ विड्रोल का प्रोसेस क्या है सबसे पहले यह देख लेते हैं जैसे ही आप एकाउंट ओपन करेंगे तो सेंट डिस्पेश टू फॉर्म एकाउंट ओपनिंग फॉर्म तू ब्रांच यहां पर आपको एक मैसेज मिलेगा तो यह फॉर्म को हम जब तक से ब्रांच में समिट नहीं करेंगे और ब्रांच से जब तक से इसका जो है समिशन कंप्लिट नहीं होगा तब तक से इस एकाउंट से जो है डेविट नहीं हो सकता है यानि कि विड्रोल ड्राल हम नहीं कर सकते हैं यानि कि एकाउंट तो हम ओपन कर लेंगे लेकिन यह फॉली एक्टिवेट नह जाल सकते हैं, एकाउंट open होने के बाद deposit जाल सकते हैं, लेकिन जब तक से इस forum को link branch में send आप नहीं करेंगे, इससे withdrawal नहीं हो पाएगा, तो इस account को open करने के बाद जिस process से हम account में forum को submit करते थे, यहनि कि जैसे हम print account को print करते थे, उसके बाद पूरा जो है उसका मोहर signature हो गारा complete करते थे, उस तरह से हमें पूरा complete करके branch में इसको forum को send करना है, जैसे ही आप branch में send करेंगे, तो वहाँ से activation होने के बाद ही, इस account से withdrawal हम कर पाएंगे, इतना आप जरूर ध्यान रखें, आप account open कर रहे हैं, तो तुरत stand आप withdrawal नहीं कर सकते हैं, जब तक से इस forum को आप branch में send नहीं करेंगे, और बहुत सारे लोगों का comment आ रहा है कि अभी हमारे CSP portal पर यह नहीं सो कर रहा है, stand account जो है ओपनिंग का जो है option, तो आप जो option जिन लोगों को भी मिला था, वो open नहीं कर पा रहे थे, आज से यह complete हो पा रहा है account opening, तो धीरे धीरे यह सभी CSP portal पर लाइब हो जाएगा, दो-चार दिन में इसमें हमलाने के कोई भी बात नहीं है, तो इस वीडियो में इतना ही, अगर आप, आपको भी अगर stand account opening का option मिला हुआ है, अगर आप भी stand account open कर रहे हैं, तो आप इतना ध्यान रखे कि यह fully activate नहीं हो रहा है, एनकि आप इसमें deposit तो कर सकते ह लेकिन जब तक से इस forum को branch में आप send नहीं करेंगे, तब तक से इस forum, इस account से withdrawal complete नहीं हो पायेगा, तो इस वीडियो में इतना ही, आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करें, comment करें, share करें, और अगर आप इस चैनल प धन्यवाद मिलते हैं, आपको next वीडियो में इसी तरह के महत्मूर वीडियो के साथ, और जैसे ही इसका process complete हो जाता है, withdrawal का, तो मैं फिर से एक वीडियो पोस्ट करूंगा, कि उसके लिए आपको क्या-क्या activation कराने होंगे, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद मिलते हैं, आपक next वीडियो में इसी तरह के महत्मूर वीडियो के साथ,